हे गाइस, मैं आपको रावण का सिंहासन दिखाना चाहता था। हाँ, यह राजा रावण का सिंहासन है जो कि श्री लंका में है, और आप सोच सकते हैं कि यह सिर्फ एक बड़ी चट्टान है, मगर ऊपर देखिए, यह बहुत कमाल का है। इसके पूरे ऊपरी भाग को काट दिया गया है और उसे रावण के बैठने के लिए सुविधाजनक बनाने के लिए पूरी तरह से सपाट बना दिया गया है। यह अद्भुत शिल्पकारी है और इसे प्राचीन समय में किया गया था। दूर से यह एक मक्खन के गोले जैसा दिखता है जिसे ऊपर से आधा काट दिया गया हो। हो सकता है आपको लगे कि यह सपाट ऊपरी भाग स्वाभाविक रूप से प्रकृति की ही देन है। ठीक है, चलो, हमारे पास चट्टान के ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां हैं, तो चलिए हम ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि राजा रावण के सिंहासन के ऊपर क्या है। क्या यह प्रकृति की देन है या इसे कृत्रिम रूप से काटा गया था? आपको क्या लगता है? इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए कि इसे उपकरणों का उपयोग करके कृत्रिम रूप से काटा गया था। यह निश्चित रूप से कुदरती नहीं है। फर्श अविश्वसनीय रूप से चिकना है। यह पॉलिश किया हुआ दिखता है, जैसे कि वे लोग किसी तरह का यंत्र उपयोग कर रहे थे, जैसे कि फर्श को पॉलिश करने वाली मशीन। इसके बारे में सोचिए, चट्टान को आधे हिस्से में काट देना और मलबे को हटाना एक बात है, परंतु इस प्रकार की चमक बनाने के लिए ऊपरी हिस्से को पॉलिश करना, यह सांसें थामने वाला है। और यह एक विशाल चट्टान है। आप मेरे कद को देख के इस चट्टान के कद को समझ सकते हैं। यह समझने के लिए कि यह चट्टान कितनी बड़ी है, दोनों की तुलना करें। फर्श पर काटे गए इस बेहतरीन आयताकार को देखें। यह चारों ओर से इन छेदों से घिरा हुआ है। इन छेदों का उद्देश्य क्या है? दूर के आखिरी छोर पर आपको कुछ अजीब लगता है? हाँ, वो वही जगह है जहां हजारों साल पहले रावण बैठा करता था। यह उसकी सीट का क्लोजअप है। आप देख रहे हैं कि यह कितना बड़ा है। यह सीट लगभग 10 फीट लंबी है। यह मेरे बिस्तर से भी बहुत बड़ी है। मैं इस पे बहुत आराम से सो सकता हूँ। यह कमाल का है। रावण को इतनी बड़ी सीट की आवश्यकता क्यों थी? क्योंकि प्राचीन ग्रंथों में उल्लेख है कि रावण एक जाइंट था। वह 5 या 6 फीट लंबा नहीं था।
कहा जाता है कि वह 10 से 15 फीट लंबा था। हो सकता है उसे इस तरह की विशालकाय कुर्सी की जरूरत हो। मैं उसकी विशालकाय सीट के सामने इतना छोटा दिखता हूँ। स्थानीय लोगों के अनुसार यह रावण की कुर्सियों में से एक कुर्सी है और यह सिगीरिया में स्थित है। इसे लॉयन रॉक के नाम से भी जाना जाता है और इस पूरे स्थान को रावण का महल माना जाता है। मैंने आपको सिगीरिया के बारे में कई अनूठी विशेषताओं को दिखाया है और मैंने आपको रहस्यमयी रावण चट्टान को भी दिखाया है, जिसमें अजीब विशेषताएं हैं। आप इसे श्री लंका की अजीब प्राचीन तकनीक के रूप में भी देख सकते हैं। प्राचीन निर्माता प्रकृति और अपनी संरचनाओं को एक खूबसूरत तरीके से मिला सकते थे। यह एक प्राकृतिक विशालकाय चट्टान है और उन्होंने इसे आधे में काट दिया है, लेकिन ये सीट चट्टान से नहीं बनी है। हकीकत यह है कि यह चट्टान है ही नहीं। यह ईंट प्राचीन चूने के पत्थर, मिट्टी और उस जैसी अन्य चीजों से बना है। अब विशेषज्ञ क्या कहते हैं? भले ही रावण पाठ जैसे प्राचीन श्रीलंकाई ग्रंथ हैं जो स्पष्ट रूप से बताते हैं कि सिगीरिया रावण द्वारा इस्तेमाल किया गया था, पर पुरातत्वविद और इतिहासकार सख्ती से इनकार करते हैं कि रावण का कभी अस्तित्व भी था, बल्कि वे इस बात से भी सहमत नहीं हैं कि ये हिंदू संरचनाएं हैं और वे मानते हैं कि ये कश्यप नामक बौद्ध राजा द्वारा बनवाए गए थे और वे कहते हैं कि यह चट्टान उनका ऑडियंस हॉल था। वे कहते हैं कि इसे 1500 साल पहले बनाया गया था, लेकिन स्थानीय लोगों का कहना है कि इसे बहुत पहले बनवाया गया था। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या मानते हैं, आपको इस बात से सहमत होना ही होगा कि यह प्राचीन चट्टान काटने की तकनीक का एक शानदार काम है। मेरा मतलब है कि यह अद्भुत है, एक बड़ी चट्टान को एक सिंहासन में बदल देना और थोड़ी बैठने की जगह भी बनाना। संभवतः यह एक निजी नृत्यशाला थी, तो राजा रावण यहाँ बैठता होगा और कुछ नृत्य प्रदर्शन देखता होगा। आप इसे एक फ्लोर प्लान भी मान सकते हैं। आप प्रत्येक जगह या क्षेत्र के बीच अंतर देख सकते हैं। देखिए फर्श की गहराई कैसे बदलती है। प्रत्येक स्तर एक विशेष जगह की ओर इशारा करता है। आसपास घूमते हुए हम कई दिलचस्प चीजें देख सकते हैं। यह पत्थर का एक क्षतिग्रस्त भाग है। आप इन छेदों को देख रहे हैं। कई छेद फर्श पर छेदे गए हैं। जब पुरातत्वविदों को ये मिला तो उनका सामान्य विवरण ये था कि लोगों ने इन छेदों में लंबे लकड़ी के खंभे लगाए होंगे और फिर एक विशालकाय कपड़ा या नारियल के पत्ते डालकर ऊपर का छप्पर बनाया होगा। इस मामले में मुझे लगता है कि यह एक अच्छा अंदाजा है। तो आपको क्या लगता है, क्या ये रावण का सिंहासन था या फिर इसे राजा कश्यप द्वारा बनवाया गया था?
कृपया अपने विचार मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं प्रवीण मोहन, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें। कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।